फिल्म रक्षा बंधन को आखिर क्यों किया जा रहा है बॉयकॉट जी है दोस्तों फिल्म रक्षा बंधन रिलीज को तैयार है 11 अगस को यह फिल्म रिलीज होगी बड़े परदे पर लेकिन इसे पहले ही से बॉयकॉट करने की मांग उठ रही है फिल्म बॉयकॉट करने की व पर ट्विटर पर अक्षर कुमार की साथ फिल्म रक्षा बंदन को नहीं देखने की अपील की जो रही है और फिल्म को बॉयकॉट करने के ट्रइट चल आया जो रहा है यहां लेकिन फिर भी उनके स्क्रीन शॉट्स तीजी से वारल हो रही है ऐसे में आप कंग्र रनौत ने भी एक बड़ी बात सामने रख दी है कंग्र रनौत ने कहा कि यह सब अपने पुराने ट्वीट्स डिलीट कर रही है क्योंकि इन डर है कहीं का लगाया पैसा अब की स्क्रीन शॉट्स के साथ असफ़ीं को बॉय्कॉर्ट करने की मांग उठाते ही रहेंगे दुन भी तlaisन्व ड़ Esteaux अंहीं कि अक्सरी किशमार को लेकर बॉयकॉर्ट को लेकर इस फिर्म को बॉयकॉर्ट किया जा रहा है बता दें कि वह एक कि अपने मुद्वपरक्स से ट्विट किया करती है ağabay अपने पुर्णी टूट्स खंगाल रही है और उन्हें डिलीट कर रही है ख़बरे आई है कि उन्होंने 14 15-20 पुराने ट्विट्स अपने डिलीट कर दिये हैं लेकिन ऐसे में भी लोग उनके पुराने ट्विट्स के स्क्रीन शॉट धडलने से सोशल मीडिया परश्ट्रेयर कर रही हैं देखना इंट्रस्टिंग हुगा कि आखिर आने वाले वक्त में रक्ष्रा बंधन क्या कमाल करेगी क्या ये फिल्म चल पाएगी या नहीं या फिर ये फिल्म वाकई बॉयकॉट हो जाएगी